Welcome to Examgarh. Friends, आप सभी के examgarh में स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपकी Railway NTPC और group d की स्पेशल जीके की क्लास है। ये आज आपकी थर्ड क्लास है। अगर आपने पहले की फर्स्ट और सेकंड क्लास अटेंड नहीं की है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से जा कर के आप उसको अटेंड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस क्लास में हम सिर्फ 10 मिनट में आपके 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर कराते हैं। ये सारे क्वेश्चंस आपके NTPC 2016 है, Railway ALP 2018, Railway group D 2018 और सभी इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। और फ्रेंड्स, ये टीसीएस के द्वारा पूछे गए क्वेश्चंस हैं। टीसीएस की आदत होती है वह क्वेश्चंस को रिपीट करती है, तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये वीडियो देखना ही चाहिए। और फ्रेंड्स, पूरी यूट्यूब में आपको इतने कम समय में इतने ज़्यादा क्वेश्चंस कोई करा करके नहीं दे सकता है। अगर कराता है तो उस चैनल का नाम आप कमेंट बॉक्स में बताइए। तो फ्रेंड्स, देखना ना भूलें, ये क्लास डेली रात को 8 बजे लाइव आती है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में लगी हुई इस घंटी बेल आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे आपको हमारी वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन मिल पाएगी। तो वीडियो को ध्यान से पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Kamrup is an ancient name of which region of India. Kamrup Bharat के किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है? तो फ्रेंड्स, कामरूप भारत के असम का प्राचीन नाम है, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, वीडियो में बहुत ही स्पीड के साथ कराऊंगा, तो किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो उसको आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। The foreign traveller who visited India during the reign of Shahjahan. Question आपको कह रहा है शाहजहां के शासनकाल में कौन सा विदेशी यात्री भारत आया था? तो शासन शाहजहां के शासनकाल में मनुकी नामक विदेशी यात्री भारत आया था, तो इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। Next question, the longest sea beach in India is. Question कह रहा है कि भारत का सबसे लंबा समुद्री तट या समुद्री बीच क्या है? तो फ्रेंड्स, भारत का सबसे लंबा समुद्री बीच मरीना बीच है। Next question, who introduced mansabdari system in India. Bharat में मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? तो भारत में मनसबदारी प्रणाली की शुरुआत अकबर ने की थी, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Next question, the temperature of the filament of lighted electric bulb is generally. Question कह रहा है कि प्रकाशमान इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट का तापमान सामान्यतः होता है। तो फ्रेंड्स, प्रकाशमान इलेक्ट्रिक बल्ब के फिलामेंट का तापमान 2500 से 3500 डिग्री सेल्सियस होता है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Next question.
The Andaman is separated from Nicobar by which water body. Question कह रहा है कि अंडमान निकोबार से किस जलीय निकाय द्वारा अलग किया जाता है? तो फ्रेंड्स अंडमान आपका निकोबार से 10 डिग्री चैनल द्वारा अलग होता है, तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। Next question, the name of Ram Prasad Bismil is associated with. Question कह रहा है कि राम प्रसाद बिस्मिल का नाम किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स राम प्रसाद बिस्मिल जी का नाम काकोरी षड्यंत्र से संबंधित है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। और फ्रेंड्स काकोरी षड्यंत्र आपका 9 अगस्त 1925 को हुआ था। Next question, which of the following है द लॉन्गेस्ट वेवलेंथ. Question पूछ रहा है कि निम्न में से किसका तरंग दैर्ध्य सबसे लंबा होता है? तो फ्रेंड्स जो आपकी रेडियो तरंगे होती हैं इनका तरंग दैर्ध्य सबसे लंबा होता है, तो ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। Next question, who were the first rulers to issue gold coins in India. तो फ्रेंड्स क्वेश्चन में है भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाले पहले शासक कौन थे? तो भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाले पहले शासक हिंदू यूनानी थे, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि इससे हमें पता चलेगा कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है या नहीं लगा। और फ्रेंड्स शेयर जरूर करिएगा जिससे सभी तक ये वीडियो पहुंचे, और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यकीन मानिए एग्जाम में आपके क्वेश्चंस यहीं से आएंगे, तब आपको लगेगा कि वीडियो में देखा था और क्वेश्चंस वही के वही आ गए हैं। The earliest evidence of agriculture in Indian subcontinent comes from. Question कह रहा है भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का सबसे पुराना प्रमाण कहाँ मिला है या क्या है? तो भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि का सबसे पुराना प्रमाण मेहरगढ़ में मिला है, तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Next question, in which of the following state maximum iron ore is found. Question में है कि निम्नलिखित में से किस में अधिकतम लौह अयस्क पाया जाता है? तो फ्रेंड्स अधिकतम लौह अयस्क आपका F E two O three में पाया जाता है। इसका केमिकल नेम होता है फेरिक ऑक्साइड, तो ऑप्शन भी आपका सही हो जाएगा। Next question, rainfall caused by intense evaporation in equatorial areas is called. Question में है भूमध्य रेखा के क्षेत्रों में तीव्र वाष्पीकरण के कारण होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? तो फ्रेंड्स भूमध्य रेखा के क्षेत्रों में तीव्र वाष्पीकरण के कारण होने वाली वर्षा को संवहनी वर्षा कहा जाता है, convectional rainfall. Next question, Who among the following had constructed the Red Fort in Delhi? Question में है कि किसने दिल्ली में लाल किले का निर्माण कराया था? तो दिल्ली में लाल किले का निर्माण आपके शाहजहां ने कराया था। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Next question, on which of the following principles does optical fibre work? Question में है ऑप्टिकल फाइबर निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करता है? तो आपका ऑप्टिकल फाइबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर काम करता है। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। Next question, who was the Greek ambassador in the court of Chandragupta Maurya? Chandragupta Maurya के न्यायालय में ग्रीक राजदूत कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के न्यायालय में ग्रीक राजदूत मेगस्थनीज था और मेगस्थनीज ने इंडिका नामक पुस्तक भी लिखी है। तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Next question, all the four quantum numbers of two electrons in an atom are not the same, it is the law of. परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों की सभी चार क्वांटम संख्या समान नहीं होती, यह किसका नियम है? तो फ्रेंड्स ये आपका पाउली का अपवर्जन नियम है, एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ऑफ पाउली। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। Next question, the cabinet mission of 1946 1946 was led by. 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व किसने किया था? तो 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतृत्व सर पेथिक लॉरेंस ने किया था। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Next question, who constructed the 84,000 stupa? किसने 84,000 स्तूपों का निर्माण किया था? तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए मौर्य सम्राट अशोक ने 84,000 स्तूपों का निर्माण किया था। तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Next question, Harsha moved the his capital from to. तो क्वेश्चन कह रहा है हर्ष ने अपनी राजधानी को कहाँ से कहाँ स्थानांतरित कर दिया था? तो हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी को थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित किया था। तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Which one of the following is viscous? निम्नलिखित में से किसकी श्यानता अधिक है? तो फ्रेंड्स आपको पता ही होगा कि सबसे अधिक श्यानता शहद की होती है। तो honey is the correct answer. Who has built the Vijay Stambh tower of victory in Chittorgarh? Question में है चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण किसने किया था? तो चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ का निर्माण राणा कुंभा ने कराया था। तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा।
How many countries are members of the United Nations Organization? कितने देश संयुक्त राष्ट्र संगठन के सदस्य हैं? तो फ्रेंड्स एक सौ तिरानवे देश संयुक्त राष्ट्र संगठन के सदस्य हैं और वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख एंटोनियो गुटेरस हैं। यह क्वेश्चन फ्रेंड्स मैं आपको कई बार करंट अफेयर्स के वीडियो में बता चुका हूं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, आपको लग रहा हो कि बहुत ही कम समय में हम आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस करा रहे हैं, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा और वीडियो पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में क्वेश्चंस यहीं से आएंगे। A collective term used by the Jains for their sacred books is. Question में है कि जैन द्वारा उनकी पवित्र पुस्तकों के लिए उपयोग किया जाने वाला एक सामूहिक शब्द क्या है? तो फ्रेंड्स जो आपके जैन होते हैं ये अपनी पवित्र पुस्तकों के लिए आगम शब्द का प्रयोग करते हैं, तो इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। Next question, which of the following is the smallest country in the world in terms of area? Question में आपके कि क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश निम्नलिखित में से कौन सा है? तो क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन सिटी है, तो आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। Which battle led to the downfall of the Vijayanagar empire? Question कह रहा है किस लड़ाई के कारण विजयनगर साम्राज्य का पतन हुआ था? तो फ्रेंड्स तालीकोटा की लड़ाई के कारण विजय साम्राज्य का पतन हुआ था। आपका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स तालीकोटा की लड़ाई आपकी 1565 ईस्वी में हुई थी। Next question, the Taj Mahal is called a dream in marble. तो friends same as which momentum is called as dream in stone. Question कह रहा है ताजमहल को संगमरमर में स्वप्न कहा जाता है, ठीक उसी प्रकार किस स्मारक को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है? तो फ्रेंड्स पंचमहल को पत्थर में स्वप्न कहा जाता है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। बीबी का मकबरा is situated in India at. Bharat में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो भारत में बीबी का मकबरा औरंगाबाद में स्थित है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Which acid is used in photography? Photography में किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है? तो फोटोग्राफी में ऑक्जेलिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। और ऑक्जेलिक एसिड का फार्मूला क्या होता है अगर आपको पता हो तो कमेंट बॉक्स में बताइए। Mudra bank has been launch to help, तो किसकी सहायता के लिए मुद्रा बैंक लॉन्च किया गया था? तो फ्रेंड्स मुद्रा बैंक की स्थापना छोटी व्यवसायिक लोगों के लिए किया गया था। जो छोटे व्यवसायी हैं उनकी सहायता के लिए 2015 में प्रधानमंत्री मोदी जी ने मुद्रा बैंक लॉन्च किया था। Next question, The splitting of different colours of light in a prism is, एक प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन क्या कहलाता है? तो एक प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन प्रकाश का परिक्षेपण कहलाता है, डिस्पर्सन ऑफ लाइट। तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये थे आज के थर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब है बारी आपकी। अगर आपको थोड़ी सी जीके आती है, आप किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ये छोटा सा प्यारा सा आपके लिए एक चैलेंज है। United Province is an ancient name of which state of India? संयुक्त प्रांत भारत के किस राज्य का प्राचीन नाम है? बहुत ही बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। अगर आपको थोड़ी सी भी जीके आती है तो फटाफट कमेंट करके इसका आंसर दीजिए। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया हो, आपको लगा हो कि बहुत ही कम समय में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस कराए हैं, तो प्लीज़ एक लाइक करिएगा, क्योंकि लाइक करने से हमें पता चलेगा कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया। और फ्रेंड्स अगर वीडियो नहीं पसंद आया तो क्या कमी थी उसको भी आप कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं नेक्स्ट वीडियो से दूर कर दूंगा। और फ्रेंड्स चैनल में आप नए थे तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, इस घंटी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारी वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन मिल पाएगी। और फ्रेंड्स वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुँचे, क्योंकि फ्रेंड्स सबका भला होगा तो आपका भी भला होगा, इसलिए सभी का भला कीजिए और तो फिर आपका भी भला होगा ही। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।